हेलो एब्रिवन स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में आज का हमारा जो सेशन होगा वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि यहाँ पर हम लोग इंग्लिश के कुछ ऐसे कोईशन्स आज करने वाले हैं जो आपने पहले शायद ना देखी हो और क उनके लिए यह वीडियो बहुत जादा खास तौर पर इंपॉर्टेंट होने वाली है और यह जो हमारा वीडियो है यह हमारा वीडियो नंबर 6 है इससे पहले 5 वीडियो चैनल पर मैंने अपलोड कर रखी है आई होप आपने वो सभी वीडियो देखी हो ठीक है तो यहाँ मार्क्स यहाँ स्कोर कर पा रहे हैं जरूर मुझे बताईएगा और सेशन को मिस बिल्कुल नहीं करना है पूरा सेशन एक ही बार में बैटके देखना है ठीक है बीच में उठोगे तो फिर मजा नहीं आएगा सेशन को देखने का तो इसलिए पूरा सेशन देखिएगा ध् बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम लोग first question से start करते हैं और मैं try करूँगी कि जल्दी से जल्दी कम समय में यह सारे questions आप से discuss कर सकूँ ठीक है चलिए first question पर आते हैं first question पर आप सभी का question पर होना चाहिए ध्यान से पढ़ना है क्या question है अब आप से यह क्या पूछा गया है वही एक figure of speech आपको बताना है जो क्या करता है comparison करता है implicit तरीके का comparison होता है दो चीजों के बीच में उन दो चीजों के बीच में जो की unrelated होती है एक दूसरे से असंबंदित होती है लेकिन तभी भी उनके बीच एक common characteristics पाया जाता है तो answer यहां क्या बनेगा हमारा alliteration तो नहीं होगा क्योंकि alliteration में comparison नहीं करते है comparison हमारा personification में भी नहीं होता है comparison हम या तो simili में करते हैं या तो metaphor में करते हैं दोनों ही जो figure of speech है यह comparison के लिए use की जाती है लेकिन इसका जो correct answer बनेगा वो बनेगा हमारा option number C metaphor metaphor में क्या करते हैं हम एक तरीका का implicit comparison करते हैं दो चीजों के बीच में और simili में भी क्या होता है comparison करते हैं लेकिन simili में फरक यह है कि simili में हम like और as का use करते हैं अब जैसे कि अगर मैं एक example दूँ simili और metaphor का कि अगर मैं बोलू कि her heart is like gold अगर मैं बोलू her heart is like gold यानि कि उसका जो दिल है वो सोने की तरह है ठीके क्या है उसका दिल सोने की तरह है तो like का मैंने यहां use किया यह क्या simili मतलब मैंने heart को gold से क्या किया compare किया किसका use करते हुए like का use करते हुए तो यह similar है अगर मैं metaphor का example दू तो यहाँ पर metaphor में क्या बनेगा Her heart is gold अब मैंने उसके heart को ही सीधा सीधा क्या कर दिया Gold बोल दिया ठीक है तो heart को ही gold बोल दिया लेकिन यहाँ पर characteristic क्या है Common characteristic को जब हम share करते तो वहाँ metaphor में आता है ठीक है कि three lines stanza in sonnet is called Sonnet आप लोगों ने पढ़ा होगा आपके syllabus में language 2 में mention किया गया है Sonnet LEG short story drama literary terms के नाम से तो आप से पूछा गया है कि sonnet में जो three lines stanza होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं quatrain कहते हैं, kupplet कहते हैं, tracet कहते हैं या इन में से कोई भी नहीं कहते हैं तो correct answer क्या बनेगा वो मैं आप से discuss कर लेती हूं correct answer हमारा बनेगा यहां option number C, tracet अब देखो ध्यान से समझना इसको थोड़ा सा ठीक है, sonnet अगर आप से पूछेगा sonnet जो है वो कितनी lines की poem होती है तो 14 lines की poem होती है poem जो होती है वो iambic pentameter में होती है इसमें हमारी sonnet होती है sonnet की theme अगर पूछेगा तो love theme होती है और यहां पे 3 line का अगर stanza है कितनी line का पूछ रहा है 3 line का तो आपका answer बनेगा tracet क्या बनेगा tracet अच्छा, यहां पे quatrine क्या होता है quatrine हमने discuss किया था पहले भी अगर आप मेरी daily videos देखते है तो आपको यह पता होगा आपने कही ना कही यह मेरे से आपने सुना होगा पहले भी ठीक है quatrine वो होती है जिसमें हमारे क्या होती है 4 line होती है मैंने बार बार discuss किया है quatrine में 4 line होती है हरे chem कोटरें में कितनी line होती है कुपलिट में दो लाइने होती है क्वाट्रेन को हम चौपाई कहते हैं क्या कहते हैं चौपाई को और कुपलिट को हम दोहा कहते हैं हिंदी में ठीक है और ट्रेसिट में कितनी लाइने होती है तीन लाइने होती है तो आंसर क्या बनेगा हमारा option number C बनेगा stanzas होते हैं मतलब कि आपका basically इसको हम क्या कहेंगे quadrant कहेंगे ठीक है आपके क्या है quadrant होते हैं तो जैसे कि अगर मैं इसको लिख के बताओ तो A, B, A, B ये one हुआ फिर C, D, C, D E, F, E, F और G और G इसको मैं अगर part में divide करूँ तो 1, 2, 3 3 आपके क्या होते हैं sonnet में 3 quadrants होते हैं हर quadrants में कितनी line होती है 4 line होती है ठीक है ये और ये जो G और G है ये क्या है couple है जिसकी 2 line होती है तो यहाँ पर correct answer correct answer पर हम वापस आते हैं क्या हो परेगा 3 line stanza अगर आपसे पुछेगा तो आपका answer बनेगा trace it 4 line पुछेगा तो quadrant और 2 line पुछेगा तो complete ठीक है और ये वीडियो मेंने गाईस अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो ये वीडियो मेंने पूरी बहुत detail में बना रखी है आरे घंटे की वीडियो है जरूर उसको देख लीजिएगा playlist आपको description box में मिल जाएगा ठीक है आपको जरूर समझ में आ जाएगा अगर अभी तक नहीं आया है ठीक है चलिए अगला question देखते है if you if you teach language by speaking in class first and then asking the students पीछे जो भी मैं बोलूँ तो यह आप कौन सा principle follow कर रहे है imitation का natural process का motivation का या selection का तो correct answer I hope आपने guess कर लिया होगा इसका correct answer हमारा बलेगा principle of imitation बच्चे आपको देख के क्या कर रहे हैं वैसा ही repeat कर रहे हैं that means कि आप उन्हें imitate कर रहे हैं ठीक है तो यह जो question है यह कहां से आया है language के principle से आया है यह सारे ही language के principles होते imitation यानि बच्चे आपको imitate करे natural process का मतलब है LSRW आप naturally उनको whole approach से दिखाते हो motivation मतलब आप उनको अभी ब्रेंडना देते हैं selection का मतलब है कि आप बच्चों की age के according बच्चों की need के according बच्चों की interest के according level के according आप select करते हैं items को जो भी आपको language में सिखाना है ठीक है यह चारो principle याद रखिएगा अगला देखते next question हमारा क्या है next question पर फटा फट से आजाओ okay so there are three dimensions of communicative competence they are accuracy, appropriacy and dash आप से पूछा गया कि communicative competence जब हम communicative approach की बात करते हैं जिसमें हमारा communicative competence आता है यानि कि भाशाई भाशाई नहीं कहेंगे इसको हम संप्रेक्षनात्मक प्रवीडता इसे हम हिंदी में कहेंगे तो इसमें accuracy आती है appropriacy आती है जब अच्चा habit formation करता है जब अच्चा उस चीज को बार-बार-बार-बार communicative competence में जब भाशा को use करता है जब वो उपियो करता है real life situation में situational तरीके से तो उसके अंदर flexibility आती है भाशा को use करने की तो तीसरा हमारा यहां पर dimension क्या बनेगा flexibility बनेगा ठीक है चलिए अगला प्रशन देखते है next question आता है question number 5 which of the following activity is not a part of communicative approach to language teaching अब आपको बताने कि English language teaching में कौन सा ऐसा यहां पे आपको option लग रहा है जो communicative approach का part नहीं है not वाला ध्यान रखिएगा कई बार not वाला हम नहीं देखते है हमारी गलती हो जाती है तो correct answer क्या बनेगा role play, interview, opinion sharing या इन में से कोई भी नहीं आपको बताने कि जो हमारे CLT का या जो हमारा approach है CLT का उसमें नहीं होगा तो यहां पे none of the above will be right answer क्योंकि यहां पर communicative approach की जब हम बात करते हैं तो role play भी करवाते हैं हम बहुत सारी वहां पे play with techniques का यूज करते हैं हम बच्चों से interview भी लेते हैं बच्चे अपने opinion को share teacher से भी करते हैं brainstorming करते हैं विचार विमर्ष करते हैं तो यह तीरों ही चीज़े हम use करते हैं तो none of the above will be right answer ठीक है? चलिए अगला प्रशन देखते हैं which of the following questions promote thinking skills in children मतलब which type of question किस प्रकार के प्रशन जो है बच्चों में चिंतन की शमता का विकास करेंगे thinking skills को develop कौन से question करेंगे ठीक है? personal response question होगा close ended होगा factual होगा या जो की reading text पे based question हो वो होगा तो यहाँ पर बच्चे का चिंतन कब बनेगा जब आप उससे कैसे question पूछेंगे personal response question पूछेंगे जिसे हम open ended भी कह सकते हैं ठीक है? open ended question या इसे हम divergent question अब सारी प्रकार के प्रशन भी कह सकते हैं ठीक है? close ended वो प्रशन है जो की one word वाले होते हैं जिनका सिर्फ एक answer है जो convergent type के questions होते हैं अभी सारी जिसे हम क्याते हैं ठीक है? तो बच्चों की thinking में personal questions जो होते हैं वो ज़्यादा promote करेंगे उनको develop करने में ठीक है? चली अगला question देखते हैं question number 7 आता है which of the following is a characteristic feature of communicative approach of language teaching? language teaching में जो आपका एक feature बताना है communicative का communicative approach का क्या बताना है आपको एक विशेष्टा या feature बतानी है first है more priority to language behavior over conversation interaction मतब आप जो है जादा तो जो priority है जो महत्व है वो behavior पे देंगे आप conversation पे नहीं देंगे तो ये तो गलत हो गया ये इसका feature नहीं होगा दूसरा है learning is not based on pedagogically motivated activities third है learning based on generalized language content क्या हमारी learning एक generalized content पे based होती है इसका मतलब देखो क्या कह रहा ना simple सा ये है इसका मतलब कि जो आप बच्चों को learn करवा रहे हो ना वो ऐसा content पे हो जो generalized हो मतलब कि मानलो कि मैंने आपको content दे दिया मैंने आपको chapters दे दिया आपको topic दे दिया आपको वही पढ़ाना है generalized content मैंने आपको दे दिया तो हम तो ऐसा नहीं करते है क्योंकि हमें पता है कि flexibility होती है हम changes ला सकते है curriculum के अंदर तो C वाला भी नहीं होगा तो यहाँ पे हमारा option B राइट होगा next question है which of the following can be formative assessment we use मतलब कि इन में से किस में हम formative assessment का use कर सकते हैं monitoring में, placement में, diagnosing में या all of the above में देखो formative assessment हमें पता है निर्मान आत्मक जहाँ पे आप बच्चे की अधिगम को क्या कर रहे हैं एक तरसे हम वहाँ पे सुधार करते हैं बच्चे को हम अभी प्रेडना देते हैं motivation देते हैं हम उसकी learning में progress लाते हैं तो वहाँ पर जो हमारा formative assessment है उस वो monitor भी कर सकता है बच्चे की learning को सुधार भी करना हो सकता है placement के लिए भी हो सकता है diagnose भी आता है हमारी formative का part है diagnostic test तो all of the above यहाँ पर correct answer हमारा option D होगा ठीक है चलिए अगला question देखते है question number 9 question number 9 है in which of the following approach vocabulary structures and grammar rules which have been taught previously are introduced again to reinforce learning and revision कौन सा approach है यहाँ पर वो आपको बता रहा है ठीक है देखो कह रहा है कि आपने vocabulary सिखाई बच्चे को structure सिखाई ग्रामर के rule सिखाई जो आपने पहले सिखाई ना उसको आप दुबारा से वो चीज आप दुबारा से उनको revise कराते हो बच्चे को reinforcement देते हो यहाँ पर पुनर बलन ताकि बच्चे को मिल सके ठीक है तो यह कौन सा approach है तो इसका correct answer हमारा होगा principle of spiral approach अब यह spiral approach क्या होती है उसको थोड़ा से discuss करते है spiral approach जो है जिसको हम हिंदी में कुंडिलकार पाठिक्रम भी कहते हैं एक तरह का curriculum होता है यह approach होती है जहाँ पे इस तरह से हम learning को इस तरह से देते हैं यह spiral हो गया ठीक है यहाँ पे क्या होता है कि आपने जो पहले उनको पढ़ाया है न आप उसको revise कराते हो वहाँ पे आपकी जो revision है आपकी revision जो होती है वो important होती है तो इसे हम spiral approach कहते हैं यहाँ पे बच्चे को reinforcement provide करते हैं ताकि learning में उसका सुधार हो सके ठीक है अब यहाँ पर oral way नहीं होगा oral way का मतलब है कि आप बच्चे को speech करवा रहे हो language के अंदर तो यहाँ पर हमारे oral की बात नहीं हो रही है patterns की बात भी नहीं हो रही है कि आप pattern में सिखा रहे हो pattern का मतलब होता है कि आपने पहले ए का sound जो है करवाया फिर आपने O का sound कराया है A का sound मतलब आप एक pattern से सिखाते हो ठीक है vocabulary भी नहीं है vocabulary मतलब आपका शब्द की जबाबात करते हो तो यहाँ पर correct answer क्या बनेगा option A बनेगा ठीक है so guys हम साथ के साथ कुछ options को भी discuss कर रहे है क्योंकि options को discuss करना भी important होता है हो सकता है कि आपके options से ही आपके कुछ questions और बन जाए paper में ठीक है चलिए अगला question देखते है which of the following is used to help backward students who cannot keep pace with the rest of their class अब यहाँ पर बताना है कि ऐसे बच्चे जो backward है जो पिछडे हुए है backward मतलब जो पिछडे बच्चे है जो अपने साथ ही जो उनकी class में है उनके साथ एक pace एक pace का मतलब है कि एक गती नहीं बना पा रहे हैं उनके लिए आप क्या करेंगे तो correct answer क्या बनेगा remedial teaching बनेगा ऐसे बच्चे जो पीछे हैं अपने साथियों से उन्हें आप remedy प्रोवाइट करते हो ताकि वो उनके साथ उनकी learning की gaps जो है वो कम हो सके problem को आप दूर करो और ताकि वो अन्य बच्चों के साथ भी वो उनके साथ learning कर सके ठीक है तो यहाँ पर क्या बनेगा option B is the right अगला question देखते है question number 11 question 11 है dyslexia is which of the following disorder अब dyslexia बताना है dyslexia क्या होती है एक तरह की reading से related हमारी learning disability में आता है learning के disability हो जाना अधिगम अक्षमता और यहाँ पर बच्चा जिसे की उल्टा पढ़ता है B को D पढ़ लेगा या फिर saw है तो was पढ़ेगा या dog है तो god पढ़ेगा यह dyslexia के लक्षन होते है reading से related होती है पढ़ने तो यह जो है एक तरह से कौन सा problem है कौन सा disorder है जो neurological होता है कौन सा neurological neurological का मतलब है कि उसके मस्तिश्क में उसके mind में कोई abnormalities हो जाना उसके mind में कोई समस्या हो जाना इस तरह से neurons यानि तंत्र का तंत्र में कोई समस्या हो जाना जिस वज़े से dyslexia हो जाता है तो option B is the right answer neurological याद रखना है चलो अगला देखते है which of the following is also known as productive skill अब आपको बताने कि इन में से कौन सा productive skill होता है writing, speaking, both A and B या इन में से कोई भी नहीं neither A nor B तो productive skill जो हमारी होती है वो हमारी writing and speaking both A and B होती है productive skill की बात जब हम करते है तो उत्पादक हमारे कोशल होते है language के अंदर अन्य बहुत सारे कोशल होते है receptive, productive दोनों होते है जब हम speaking और writing की बात करते है तो यह productive होते है इन्हें हम reinforcement skill भी कहते है ठीक है कौनसे skill? reinforcement skill भी कहते है इन्हें हम output skill भी कहते है ठीक है यह आपको याद रखना है चलिए अगला कोशन देखते है next राता है the curriculum and content of language teaching is decided through बही जो curriculum है आपका या आप जो content language का देखते हो उसको decide हम कैसे करते है कौन सा ऐसा principle है जो हम use करते है decide करने में पहला है graded pattern दूसरा है selection तीसरा है proper order चौता है naturalness तो correct answer will be option number B आप क्या कर रहे हैं select कर रहे जब हम select करते हैं तो हम यह देखते हैं स्लेवस में कैसे पढ़ा रहा है curriculum के अंदर content क्या होना चाहिए क्या topic आप पढ़ाएंगे क्या chapter आप पढ़ाएंगे तो जब आप select कर रहे हो तो आपका principle of selection है ठीक है अब naturalness का मतलब क्या होता है कि आप real life से relate करके उसको सिखाते हो यह हमारा principle of naturalness है proper order का मतलब है कि पहले आप listening सिखाएंगे फिर आप speaking सिखाएंगे फिर आप reading फिर writing सिखाएंगे और यहाँ पे graded pattern का मतलब है कि simple to complex आप सिखाते हैं बच्चों को ठीक है easy to easy to difficult की तरफ हम जाते हैं तो वो हमारा क्या है patterns है ठीक है चलिए अगला कोशन देखते है okay next question क्या है English is a big key of the modern world has said by अब यहाँ पे English को big key of the modern world किस ने कहा वो आपको बताना है तो फटावट से options को देखते हैं ठीक है यहाँ पर Stephen Krashan होगा Vygotsky होगा Jawaar Lal Nehru होगा या महात्मा गांधी होगा तो correct answer बनेगा यहाँ पे हमारा option C Jawaar Lal Nehru Jawaar Lal Nehru ने English को big key कहा modern world में और अगर आप से पूछेगा कि window किस ने कहा तो एक word आता है कि English को modern world का window किस ने कहा तो वो भी आपका क्या होगा Jawaar Lal Nehru होगा ठीक है अगला question देखते है question number 14 question 14 आता है identify the rhyming scheme of the given lines अब आपको यहाँ पे rhyming scheme बतानी है तो हम लोग daily ऐसा question करते हैं हर session में तो अब तक आपको पता चल गया होगा अगर आप daily session मेरा लेते हैं ठीक है तो क्या कर रहा है आपको आपको बताई है last वाले words को देखना है सारा नहीं पढ़ना है सारा पढ़ेंगे time waste होगा paper के अंदर ठीक है काम आपको सिर्फ काम किसका है last वाली lines का है ठीक है चलिए first है terrific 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 है a कर दो neat अब terrific neat दोनों का sound अलग है rhyme अलग आ रही है same नहीं आ रहा है तो b कर दो things terrific neat things different है इसको c कर दो तो अगर आपको different लग रहा है तो आप उसको अलग letter से दिखा दोगे a b c d चलता रहता है ठीक है जैसे terrific अलग है तो a कर दिया सबसे पहले a करेंगे हमारे शुरुबाती a से होती है फिर neat b कर देंगे अलग है things things भी अलग है c कर दो और sweet sweet तो neat sweet neat sweet same sound है तो इसको b कर दो तो क्या बनेगा हमारा a b c b तो a b c b देख लेते तो option b में हमारा a b c b दिया हुआ है तो option b will be right answer अगला question देखेंगे remedial teaching as part of formative assessment means remedial teaching जो है जो की हमारे formative assessment का part होता है उसका मतलब क्या है remedial का मतलब आपको यहां बताना है first है provide extra coaching by parents teaching for gifted students diagnosing and addressing gaps in learning या teaching beyond the textbook तो हमें पता है कि जब हम remedial teaching करते हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं हम diagnose करते हैं और learning की जो gaps है उसको हम क्या करते हैं address करते हैं उसे हम दूर करते हैं तो option number C is absolutely correct answer अगला question देखते हैं अब आपको बताना है identify the figure of speech आपको यहां क्या बताना है figure of speech को identify करना है इस कविता को पढ़के ठीक है तो फटावट से देखते हैं क्या होना चाहिए क्या कह रहा है hope is the thing with feathers अब first line में कहा गया कि hope is the thing with feathers अब hope जो है वो ऐसी चीज है जिसके feathers है that puts in the soul and sings the tune without the words and never stops at all अब यहां पर कौन साब को figure of speech लग रहा है metaphor है, assonance है, alliteration है या personification है तो answer क्या बनेगा हमारा यहां पर यहां पर बोला गया कि जो hope है जो हमारी आशा होती है उसके feathers होते है क्या hope के feathers हो सकते है hope के punk हो सकते है नहीं हो सकते न तो यहां पर कहने का मतलब है कि यहां जो हमारा अलंकार होगा वो होगा हमारा मानविय करन जिसे personification कहते हैं आपने क्या कर दिया hope जैसी चीज जो आपका एक तरह का non living है जो जिसे हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं जो है ही नहीं वास्तव में उसे आपने कहा कि उसके punk होते हैं ठीक है तो हमें पहली line में पता चल गया कि हमें personification जो है इस पूरी की पूरी poem में use की गई है ठीक है चलिए अगला प्रशन देखते हैं next question हमारा आता है question number 17 which of the following is conventional way of assessment of students conventional way क्या है assessment करने का बच्चों के ठीक है वो आपको बताना है conventional का एक तरह से मतलब पारंपरिक हो सकता है या फॉर्मल हो सकता है ठीक है first है formative second है summative third MCQs type या four है none of the above तो correct answer क्या बनेगा हमारा option B is the right answer conventional way का मतलब है जो एक पारंपरिक तरीका है जो चला आ रहा है तो हम जब ऐसे करते हैं जहां पर हम बच्चे का final judgment कर देते हैं मुल्यांकन कर देते हैं overall तो वो हमारा summative का part हो जाता है assessment of learning भी इसे हम कहते है ठीक है अगला question देखते है all the world is a stage the line contains अब यहां पर कहा गया है all the world is a stage यहां पर कौन सा figure of speech यहां पर है metaphor है alliteration है simile है यह rhyme है तो यहां पर जो कहा गया है कि जो all world है जो दुनिया है वो एक stage है तो दुनिया को stage कहा दिया गया यानि कि यह एक metaphor का example है ठीक है metaphor में यह क्या करते हैं हम यहां पर comparison करते हैं दो चीजों का जो कि कहीं ना कहीं एक common characteristics को show करता है तो correct answer क्या बनेगा यहां metaphor अगला देखते है next question a good evaluation must be based on एक अच्छा मुल्यांकन जो है वो किस पर based होना चाहिए options देखते हैं फटावट से first है confront of the students second है formative test third है summative या both B and C तो correct answer जो यहां पर होगा एक अच्छा मुल्यांकन आपसे पूछा गया है एक good evaluation कैसा होना चाहिए किस पर उसका आधार जो है वो क्या होना चाहिए यानि कि एक अच्छा evaluation formative test यानि FA और essay दोनों पर based होना चाहिए आपको पता है कि हम साल में चार बर FA करते हैं आपके दो essays होते हैं हरा 10-10 marks के आपके FAs होते हैं अगर CBSC की जो एक CCE में आपका पैटर्न है उसके according आपका 40% आपका formative होता है और आपका 30-30% जो है वो आपका क्या बनता है 60% summative बनता है और total आपका 100% बनता है तो यानि कि दोनों ही चीज़ें एक अच्छी evaluation में होना चाहिए अगला प्रशन देखते हैं The theme of LEG is अब आपसे LEG का theme पूछा गया है और ये question आपका कहां से आया है ठीक है theme बताना है मौनफुल होना चाहिए celebrating, religious या all of the above तो जो LEG होती है, LEG हमारी एक तरह की शोग या विलाप तरीके की कविता होती है तो इसकी जो theme होगी वो हमारी होगी मौनफुल मौन का मतलब होता है कि किसी तरह का शोग करना या विलाप करना ठीक है, तो LEG क्या होती है, it is a lament poem ठीक है, lament poem होती है, lament का मतलब है कि एक शोग कविता होती है जो किसी की death पर लिखी जाने वाली कविता होती है एक तरह की sad poem ये होती है तो sad poem, death पर लिखी जाने वाली कविता, lamentation, lament poem और मौनफुल poem जो है वो LEG के characteristics में आएगा ठीक है तो option A एकदम correct यहां पर हमारा answer होगा अगला question देखते है question number 21 21 question है the act of speaking once thought aloud regardless of any hearers मतलब कि ऐसा speaking का act जहां पर एक व्यक्ति अपने विचारों को बहुत जोर जोर से बोलता है ठीक है लेकिन उसको सुनता नहीं है कोई तो यह आपका जो है आपका जो answer यह जो question है यह आपका drama से आया है basically drama में हमारे कुछ techniques होती है जो use करता है एक actor तो drama में जो correct answer is question का होगा वो बनेगा हमारा सलीलेक्वी अब सलीलेक्वी क्या होता है यहां पर क्या होता है कि एक जो character है मानलो वो अपनी inner thoughts and feelings है उसको बोलता है उसको speak करता है लेकिन उसको जो अन्य जो character है या जो अन्य वहां के पातर है जो और भी वहां के उसके साथ जो actors है वो उसे नहीं सुन पाते हैं तो यह आपका क्या है सलीलेक्वी होता है वो मतलब बिसिकली यह बंदा जोड़ जोड़ से बोल रहा है अपनी feelings को express कर रहा है लेकिन सुनता कोई नहीं है ठीक है और यहां पर monologue जो है यह भी एक drama की क्या होती है टेकनीक होती है यहां से read के अंद जो characters है और भी उसके साथ जो और भी character है या जो चरितर है उनके साथ अपनी feeling को express करता है वो आपका monologue होता है तो monologue और सलीलेक्वी दोनों ही drama की टेकनीक है सलीलेक्वी में यह होता है कि जब वो feelings को express कर रहा है तो उसको कोई सुनता नहीं है अन्ने जो characters उन्हें यह नहीं पता होता है ठीक है तो यहाँ पर option number A जो है वो correct answer हमारा होगा अगला प्रशन देखते है remedial teaching must be done अब remedial teaching जो है वो done कब होना चाहिए कब किया जाना चाहिए after evaluating the problem before teaching with every topic या all of the above क्या remedial teaching हम हर topic के साथ करते हैं नहीं ऐसा जरूरी नहीं है हम पढ़ाने से पहले remedy करते हैं ये भी नहीं होगा हम कब करते हैं जब आपने किसी problem को evaluate किया जब आपने किसी problem को समझा उसको diagnose किया तब ही हम remedial उसके बाद remedial teaching conduct करते हैं एक class में तो यहाँ पर option A जो है answer correct हमारा ह अगला प्रशन देखते हैं question number 23 23 कहता है कि written test are meant to test written test जो है वो क्या test करते हैं क्या एक बच्चे की जो skill है उसको देखते हैं vocabulary को देखेंगे language study को देखते हैं composition को या all of these को तो written test आपको पता है लिखित परिक्षाएं जो होती है जो हम लिखते हैं उसमें क्या है कि हम vocabulary भी check कर सकते हैं बच्चे को शब्द कितने आते हैं ठीक है शब्दों का ग्यान भी हम देख सकते हैं language की study को देख सकते है composition यानि कि जो उसका लिखने का तरीका है जो shelly है तो य use of mother tongue in learning foreign language can be judicious when used at अब आप से कहा गया है कि जो mother tongue है अगर हम उसको learning में या किसी भाशा को सीखने में अगर use करवाते हैं तो उससे क्या होगा हमें कब करवाया जाना चाहिए कब एक समय है जब हमें उसको कराया जाना चाहिए वो आपको बताना है early stage होगा यहां पर later होगा तो every situation होगा या in leading mother tongue यानी mother tongue को फ्रोचसाहित करने में होगा या उसे बढ़ावाद देने के लिए होता है तो आपको पता है कि जब हम बच्चे के learning में mother tongue को जब उसकी learning में जब उस सीख रहा होता है जब पढ़ रहा होता है जब हम उसको कुछ सिखा रहे होते है primary level पे तो आप तो हमें कहा जाता है कि उसकी mother tongue में ही हमें सिक्षा देनी है तो यहान पर उसे हमें कप किया जाना चाहिए early stages में ही कर दिया जाना Crметा को बिचलिया सस्क्रेश कर दिधन के तो अब आपको बताना है supply a model which expresses ability. अब आपको ऐसा module यहाँ पर बताना है यह जो question है यह आपका module auxiliary से आया है ठीक है तो जो ability को दिखाता है में दिखाता है must दिखाता है will या can अब यहाँ पर sentence दिया हुआ है all of them dash speak three languages तो क्या होना चाहिए आपको बताना है ability तो यहाँ पर answer बनेगा can can speak three languages can हम तब show करते हैं जब हमें किसी की ability किसी शमता को बताना है किसी की तो वहाँ पर हम किसका use करते हैं can का use करते हैं ठीक है make a use कब करते हैं हम किसी से permission लेने के लिए हमें formal तरीके से permission लेनी हैं किसी से तो हम make a use करते हैं make a use हम possibility को show करने में भी कर सकते हैं must का use कब करते हैं देखते हैं, we must come back by six, must in the above sentence expresses, अब यहाँ पर आपको must बताना है, कि must का यहाँ पर क्या एक मतलब होना चाहिए, क्या शो करता है, must, possibility को शो करता है, advice को शो करता है, desire को शो करता है, या necessity को शो करता है, तो हमने क्या discuss किया, कि भई हम जब एक strong obligation को दिखाते हैं, तो वहाँ पर हमारा answer बनेगा must, ठीक है, तो यहाँ पर we must come back by six, अब must हमें क्या पताता है, necessity, necessity का मतलब कि हमारी एक जरूरत, हमारी एक आवशक्ता, और हमारी एक तहरे से क्या, कि strong जब हमारी किसी चीज़ को लेकर करके determination हो, धारणा हो, वहाँ पर हम must का use करते हैं, कि भई हमें ये करना है, तो करना है, हमें छे वज़े तक घर आना है, तो यहाँ पर necessity को दिखाया जा रहा है, advice की बात नहीं हो रही, desire इच्छा की बात नहीं हो रही है, possibility की बात नहीं हो रही है, अगला question देखते हैं, कु बनेगा 44, ठीक है, अब 44 में भी आपके क्या है, टाइपस है, कुछ आपके monopthongs होते हैं, कुछ आपके vowels होते हैं, कुछ डिपthongs होते हैं, कुछ consonants होते हैं, यहाँ से answer जो है question आपका बनता है, तो 44 टोटल आपसे पूचेगा तो टोटल लगा होगे, इसमें से 20 हमारे क्य होते हैं, vowels होते हैं, ठीक है, vowels होते हैं, और 24 क्या होते हैं, हमारे consonants होते हैं, ठीक है, और vowels के अंदर भी, 8 क्या होते हैं, हमारे dipthongs, 8 dipthongs होते हैं, और 12 क्या होते हैं, हमारे monopthongs होते हैं, ठीक है, monopthongs कितने होते हैं, 12, 8 dipthongs होते हैं, यह सारे आपको याद रखने हैं, तो answer बनेगा option A, अगला है dip thongs are, अब ये dip thongs क्या होते हैं, pure vowel sounds होते हैं, pure consonant sounds हैं, semi vowel sounds हैं, या combination of two pure vowels हैं, तो dip thongs का correct answer बनेगा option number D, यहाँ पे dip thongs क्या होते हैं, दो pure vowels के combination होते हैं, यानि मानलो कि A है और E है, या I और E है, या O और U है, तो ये क्या है आपके dip thongs है, जहाँ पे आपके दो pure vowel है, इन्हें हम glide vowels भी कहते हैं, याद रखना, इन्हें हम impure भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये एक नहीं होते हैं, दो vowels मिलकर के एक sound produce करते हैं, तो यह हमारा dip thongs होगा, dip thongs की संख्या कितनी होती है, आठ होती है, ठीक है, अगर आपसे pure vowel sounds पूछेगा, तो आपका answer क्या बनेगा, mono of thongs बनेगा, जो 12 होते हैं, ठीक है, चलिए, अगला question देखते हैं, which of the following does not have eye sound, अब इसमें से ये eye जो है, इसमें कौन से सब वर्ड जिसमें ये eye का sound नहीं है, तो सबसे पहले मैं ये eye का sound बता दूँ, कि ये जो eye का sound होता है, ये हमारी छोटी e की मातरा के लिए use किया जा अब यहाँ पे देखो क्या है, कौन सा word होना चाहिए, अब इसमें है weak, weak, तो बड़ी की मातरा आ रही है, e, e, उसके बाद bean, इसमें भी बड़ी की मातरा आ रही है, deep, इसमें भी बड़ी की मातरा आ रही है, pretty, आप बोल के देखेंगे तो आपको जादा पता चलेगा, pretty मे जो e की मातरा है, वो छोटी e की आ रही है, ठीक है, बोलने पे, तो pretty इसका correct answer बनेगा हमारा, जिसमें हमारा ये i वाला sound है, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, इस तरह से आप से sound और उसका जो phonetic symbol है, वो पूछा जाएगा, exam के अंदर, इसकी भी video मेंने complete बनाई यहाँ पर answer बनेगा हमारे 9, 9 हमारे fricative sounds होते है, हमने discuss किया था, जैसे Z है, D और Z करके होता है, एक इस तरह से ये वाला sound होता है, एक इस तरह से ऐसे करके F होता है, ये शा का sound होता है, ये दा का sound होता है, एक ठीटा होता है, वो था का sound होता है, Z आपका जा का sound होता है, इ इक ही वीडियो में आपको इस सारी सिंगista COn verr जौरूर क आप चलिक ना तो यहां सहे कैए होगा आपको आज का कुछ सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज इस सेशन को आप जादा जादा लाइक करिए, कमेंट में बताइए, शेयर जुरू करिए और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को अगर आपको वीडियो जैनूरली अच्छी लगती है तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट वी